नमस्कार आप यंग कपल हो आप साधी करने जाए अच्छी बात है लेकिन साधी करने से पहले ये तीन क्वेश्चन अपने पार्टनर से जरूर पूछना चाहे आप लड़का हो चाहे लड़की हो ये तीन प्रस्ण आप सामने वाला पार्टनर से जरूर पूछना ये आपकी लाइफ के लिए बहुत इंपोर्टन क्वेश्चन है अगर आपने नहीं पूछना तो फिर बात में जीवन बर वो क्वेश्चन सामने वाला पार्टनर आप से पूछता रहेगा कि आपने पहले ऐसा नहीं बताया आपने पहले ऐसा बताना चाहिए था आपको आपको ऐसा करना चाहिए था साधी करने से पहले मेरे को ये बताते फिर अगर आपने अब साधी कर ली है तो अब क्या हो सकता है आप पहले ऐसे बताते तो मैं आप से साधी नहीं करता मैं अपना जीवन बर आपको पस्ताना पड़ेगा और आप रिग्रेट करोगे नमबर वान अपने पार्टनर को पुराने रिष्टे से अवगत कराएं कभी कभी क्या होता है कि आपकी सगई पहले कई होई होती है और किसी कारण से तूड़ जाती है या आपका कई ब्रेक अप सामने वाले पार्टनर को जरूर बताना कुछ भी छुपा कर सामने वाले पार्टनर से साधी मत करें अगर आपने साधी कर ली कुछ भी छुपा करो साधी के बाद आपके पुराने रिष्टे वापिस उबर के आए आपके पुराने रिष्टे अगर आपके नए पार्टनर को पता चली होगा सद्री होने के बाद तो फिर क्या हो जाया आपका पार्ट्र कुछ एक पहले मेरे को बताना तो चाह करने था। उसके दिल को हर्टक होचेगा मिए उसके दिल को को चोट को चैने ओर हो सकता है कि आपको विभाई जिवन खराब भी हो जाए इसलिए आपका जो भी पास्ट रहा हो आपका जो भी ओल्ड रिलेशन रहा हो अल्वेस तेल टू यूर नू पार्टनर सेकंड जो आप लड़की हो मान लो और आप साधी करने जा रहे हो तो सामने वाले अपने पार्टनर से बात कर ले कि क्या वो साधी के बाद आपको जोब करने देगा क्या वो साधी के बाद आपकी जोब वाली फ्रीडम को मेंटेन कर पाएगा बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि उनकी जो साधी करने जाते हैं तो फिर उनको पसंद नहीं होता है कि उनकी पत्नी कहीं जोब करें वो चाते हैं कि उनकी पत्नी घर पही रहें और आराम से घर का काम करें उनको पसंद नहीं होता है बार का जोब करना तो आप भी एक बार जरूर पूछ ले, साधी से पहले, कि क्या आपको जोब करवाना पसंद है, क्या मैं साधी के बाद भी जोब कर सकती है, ये question पहले पूछ लेना, वरना साधी के बाद अगर आप जोब करने जाओगी और आपके पती कोई अच्छा नहीं होता तो अच्छ ले, कभी कभी क्या होता है कि पार्टनर, कंपल्सन मजबूरी में साधी करता है, कभी लड़की मजबूरी में साधी करती है, कभी लड़का मजबूरी में साधी, समाज का दबाओ, माता-पिता का दबाओ, और बहुत सारे दबाओ, प्रेशर रहता है कि साधी करने का, सामन आपकी इसमें सहमती हैं. वो खुलकर बोले कि हाँ मेरी सहमती हैं तब ही आप सादी करें. वरना प्रेशर में आप सादी निमत करना. वरना आपकी सादी सुधा जिन्गी खराब हो सकती. तो ये तीन क्वेश्चन अपने खुलने वाले पार्टनर से आप जरूर पूछना आपके लिए बेनिपिट होगा. नहीं तो आपकी सादी सुधा जिन्गी खराब हो जाएगी. आपका रिलेस्ट टॉक्सिक रिलेस्ट हो जाएगी. और ऐसा टॉक्सिक रिलेस्ट आपके लिए बहुत गातक सावित होता है.